इस टुटरियल में हम क्लास 9 के चैप्टर 7 की तूरम 7.7 solve करेंगे which states in any triangle the side opposite to the larger angle is longer यानि कि किसी भी triangle के अंदर जो बड़ा angle होगा उसके सामने वाले ही side भी बड़ी होगी तो जैसे इस triangle में हमने ये मान लिया कि angle B angle A से बड़ा है हमने ये triangle इस तरह से constructory ली तो हमें ये proof करना है कि angle B के सामने वाली side यानि कि A C angle A के सामने वाली side यानि कि B C से बड़ी होगी अब हम इसको proof करते हैं और proof करते हैं हम इसको using a contradiction कैसे हमें यह प्रूफ करना है कि B के सामने वाली साइड A C A C वो A के सामने वाली साइड B C से बढ़ी है ठीक है क्योंकि एंगल B बढ़ा है तो उसके सामने वाली साइड बढ़ी है यह हमें प्रूफ करना है मैं यह माल लेता हूँ कि ऐसा नहीं होता let's assume assume that AC is smaller than BC ठीक है तो मैं पहले ही माल लेता हूँ कि मैं यह assume कर लेता हूँ AC BC से बड़ी है ही नहीं AC BC से छोटी है अब अगर AC BC से छोटी हो तो आपको theorem 7.6 याद होगी theorem 7.6 क्या कहती है कि किसी एक triangle की जो बड़ी side होती है उसके सामने वाला angle भी बड़ा होता है as compared to छोटी side के सामने वाला angle तो अब AC को अगर मैंने छोटी side assume किया है तो उसके सामने का angle B, BC के सामने वाले angle A से छोटा होगा तो यहां से AC के सामने, AC के सामने आगया angle B किसे छोटा होगा वह? B C के सामने वाले एंगल से तो वो क्या है? एंगल A, right? हमने यह मना कि A C side B C से छोटी है हमने A C side को B C से छोटा मान लिया तो अगर A C B C से छोटा हो तो A C के सामने वाले एंगल B C के सामने वाले एंगल से भी छोटा होगा according to theorem 7.6 लेकिन यह contradiction आ गई क्यों? एंगल B एंगल A से बढ़ा है So this is a contradiction तो यह contradiction आ गई Hence our assumption is wrong तो हमने यह जो जूँम किया था यह गलत था This implies A C is greater than B C Hence proved So that was it from this tutorial Keep watching Mathematia झाल